आज की वीडियो हम पढ़ेंगे अपना लेसन नमबर 29 तो आईए शुरू करते हैं वीडियो के स्टार्ट में आपके लिए कोशन है क्या बता सकते हैं कि ऐसा कोई एक्शन होता है कि यहां पे फ्लेक्शन भी होता है extension भी होता है abduction भी होता है adduction भी होता है सोचिए जस थेंग चली मैं आपको एक hint देता हूं बच्पन में आपने cricket तो जरूर किला होगा cricket में balling जरूर करी होगी तो सोचिए जब आप balling करते हैं तो उस समय आपकी body कौन सा action perform करती है उस action में क्या-क्या चीज़े involve होती है सोचिए, थोड़ा और सोचिए मैं बता देता आपको यहाँ पर circumduction होता है circumduction एक multi-axial motion होता है कहने का मतलब circumduction कई सारे axis में perform हो सकता है circumduction में circular movement होता है या अगर हम और precisely बात करें तो यहाँ पर एक conical movement होता है आपके body parts में जहाँ पर कई सारे actions का combination हो सकता है जैसे कि flexion हो सकता है extension हो सकता है abduction हो सकता है for example जो आपके ball and socket joints होते हैं यहाँ पर circumduction होता है जैसे कि जो हमारा shoulder joint ही यह एक ball and socket joint का example है तो यहाँ पर circumduction होता है अगर मैं circumduction किस तरह का action perform करता है आप देख सकते हैं जैसे अगर मैं हाथ को इस तरह से move कर पा रहा हूं तो यह action circumduction कहलाता है यहाँ पर आप देख रहे हैं हम circumduction बोलते हैं सब आपको ध्यान आगया होगा जब आप balling करते हैं इस तरह से तो कौन से action यहाँ पर perform होता है हमेशे यहाँ पर एक चीज confusion रहता है fitness freaks के अमांग क्या सिर्फ इसी movement को हम circumduction बोलते हैं क्या हम इसको भी circumduction बोल सकते हैं या नहीं जात है लोग इसको circumduction नहीं बोलते हैं कुछ लोग सिर्फ इसको ही circumduction बोलते हैं यहां पर हमको समझना पड़ेगी कि हमको true circumduction किसको बोलना है इसके लिए हम जो circumduction होता है इसको दो केटिग्री में classify करते हैं पहली होती है multi-axial और दूसरी होती है bi-axial जो यह multi-axial circumduction है यह ball and shocker joints पे होता है जैसे जो हमारा shoulder joint हो गया जो हमारा hip joint हो गया यह example है ball and shocker joint के तो यहां पर multi-axial circumduction होता है इसी को ही हम true circumduction बोलते हैं जैसे आप जब हाथ इस तरह से घुमा पाते हैं यहां पर complete यहां पर reflection, extension, abduction, reduction के साथ यहां पर rotation भी perform कर सकते हैं इसलिए इसको true circumduction बोलते हैं वहीं जो हमारा bi-axial circumduction होता है यह आपके condylite joint, saddle joints में perform होता है इसलिए आपका wrist joint है यहां पर bi-axial circumduction होता है यह जो मैंने नाम लिए condylite joint, saddle joint, ball and shocker joint अगर आप इनके बारे में और जानना चाहते हैं तो इनके लिए मैंने complete separate video बनाए उसका link मैं नीचे description box में डाल दूँगा आप वहां से इसे जरूर चेक करें यहां पर साथी चीज़े बिल्कुल clear है अगर आपको कोई true circumduction का example पूचे तो आप यहां पर ball and shocker joint हमारे shoulder joint का example दे सकते हैं वहीं अगर आप से कोई पूचे है कि जो wrist joint होता है क्या या circumduction होता है या नहीं तो आप उनको बोल सकते हैं कि जो wrist पर circumduction होता है इसको biaxial circumduction बोलते हैं यहां पर true circumduction नहीं होता है यहां पर bi-axial circumduction होता है I hope आपको साही चीज़े clear हो गई होगी अब लोग को यहां पर एक और doubt आता है शायद आपके मन में भी question आ रहा होगा कि क्या rotation और circumduction दोनों same चीज़ है या दोनों different चीज़ है मैं आप एक चीज़ clear कर दू जो circumduction है और जो rotation है यह दोनों different चीज़े दोनों same नहीं होते है क्योंकि जो circumduction होता है multi-axial motion होता है यहां पर आपके body part कई सारे axis में move कर सकते हैं और कई सारे action एक साथ perform कर सकते हैं जैसे flexion हो गया extension हो गया abduction हो गया adduction हो गया वहीं जो rotation होता है यह एक uni-axial movement होता है यहां पर आपका body part एक long axis के चारों तरफ घूमता है for example जैसे imagine के लिए कि यहां से एक axis पास हो रहा है mid axis या central axis उसके चारों और हमारे body ऐसे घूमती है so इसको हम rotation बोलेंगे इसको हम circumduction नहीं बोच सकते है so यह major difference है circumduction और rotation के बीच circumduction एक multi-axial motion है वहीं जो rotation है यह uni-axial motion है so आज के वीडियो में तही I hope आपको circumduction क्या होता है अच्छी तरह से clear हो गया होगा और क्या-क्या इससे related myth है और doubts होते है वह भी सारी चीज़े clear हो गई होगी अगर आपको अभी भी कोई चीज नहीं समझ में आ रही है या आपका भी भी कोई doubt है तो मेश मुझे comment करके जरूर बताए मैं उसका जरूर reply करूँगा और वीडियो के लास में आपको पता ही क्या करना है so hit the like, do the comment and share the video और अगर आप में चैनल पे पहली बार आए है तो मेश में चैनल को subscribe कर लें ताकि इसी तरह की classified and depth information आप से कभी मिसना हो thanks for watching, stay healthy, stay fit, bye, jahin